अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Zafrani Tandoori Chicken Ki Recipe शेयर करने वाली हूं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बिना तंदूर बिना ओवन के मैं इसे बनाने वाली हूं। आप इस रेसिपी को फर्स्ट टाइम भी ट्राई करेंगे, आपका होल Tandoori chicken बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होगा। तो इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। अगर आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं Zafrani Tandoori Chicken Ki Recipe. मैंने यहाँ पर Whole Chicken ले लिया है, आप देख सकते हैं डेढ़ किलो के करीब चिकन है। अब मैं यहाँ पर इसे हल्का हल्का सा कट लगा लूँगी, ताकि हम जब इसे मसाले में मैरिनेट करके रखेंगे, मसाले अंदर तक अच्छी तरह से ऑब्जॉर्व हो जाएंगे, जो कि खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा, फीका फीका गोश्त नहीं लगेगा। तो इस तरह से आपको हल्का हल्का सा कट कर लेना है। तो इसके लिए मैं एक पेस्ट तैयार करूंगी Zafrani Chicken Tandoori Chicken के लिए। मैंने यहाँ पर लिया है हरा धनिया, आप देख सकते हैं एक बंच के करीब लिया है। सौ ग्राम के करीब मैंने काजू लिया है, चार से पाँच हरी मिर्च। इन तीनों को हमें थोड़ा सा पानी डालकर फाइन पेस्ट कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर पेस्ट कर लिया है। अब मैं यहाँ पर एक बाउल पर डाल लेती हूँ इस पेस्ट को। उसके बाद सभी मसाले मैं यहाँ पर डालते जाऊँगी, आप लोग देखते चलिए। अब मैं यहाँ पर एक कप गाढ़ा दही यानी हंकड़ हमें लेना है। इस तरह से छलनी पर रख लेंगे तो गाढ़ा दही तैयार हो जाएगा। दो चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, आप चाहें तो साबुत काली मिर्च को क्रश करके भी डाल सकते हैं। दो चम्मच चिकन तंदूरी मसाला पाउडर लेना है, आप किसी भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, मैंने हरी मिर्च का पेस्ट डाला हुआ है। इसी के साथ एक चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधी चम्मच हमें कसूरी मेथी लेना है, चार चम्मच फ्रेश क्रीम लेना है, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालना है, एक चम्मच नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा, एक चुटकी के करीब हमें केसर लेना है, एक चम्मच हमें केवड़ा वाटर लेना है। इन सभी को अब हमें क्या करना है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर कलर डाल सकते हैं, मैं यहाँ पर थोड़ा सा रेड फूड कलर डाल रही हूँ, आप चाहें तो डालें या फिर इसे स्किप कर सकते हैं। तो इन सभी को हम पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ Whole Chicken और सभी मसाले को हम अच्छी तरह से चिकन में मैरिनेट कर लेंगे, लगा लेंगे। जहाँ जहाँ पर मैंने कट लगाया है उस कट के अंदर तक हमें मसाले को भरना है। उसके पेट में भी हमें मसाले को अच्छी तरह से भर लेना है।
इस तरह से हाथ से ही अच्छी तरह से मसाले को आप कोटिंग कर ले चिकन में। चिकन में मैंने अच्छी तरह से मसाले मिक्स कर लिया है। अब मैं यहाँ पर चार उबले अंडे को चिकन के पेट के अंदर डाल देती हूँ। और उसके बाद जो है हमें क्या करना है, दोनों लेग पीसेस को अच्छी तरह से बांध लेना है। सुई धागे के हेल्प से आप इसे बांध लें ताकि जब हम इसे फ्राई करेंगे तो ये खुलेगा नहीं। इस तरह से चिकन में आप मसाले लगाकर एक से दो घंटे के लिए या फिर तीन घंटे के लिए भी रख सकते हैं। जितना देर ये मसाले को अपने अंदर ऑब्जॉर्व कर लेगा, मैरिनेट होकर रखने के बाद क्या है ना, मसाले अच्छी तरह से अंदर ऑब्जॉर्व कर लेता है चिकन, जिसे हम अगर फ्राई करते हैं तो खाने में गोश्त जो है फीका नहीं लगेगा। अगर हम फ़ौरन ही इसे बनाएंगे तो पक तो जाएगा, लेकिन मसाले अंदर तक, चिकन के अंदर तक नहीं जाएंगे और फीका फीका सा लगेगा खाने में। तो इसलिए आप इसे चाहें तो दो से तीन घंटे के लिए भी इसी तरह से छोड़ दें, मसाले के साथ लगाकर मैरिनेट करके चिकन को आप एक से दो घंटे के लिए रख लें। लेकिन मैं इसे एक घंटे के लिए ही रखने वाली हूँ। तो देखिए मैंने अच्छी तरह से लेग जो है चिकन के लेग पीसेस को मैंने बांध लिया है। अब मैं इसे एक घंटे के लिए साइड पर रख लेती हूँ। एक घंटे के बाद हमारा चिकन पूरी तरह से तैयार है फ्राई होने के लिए। तो चलिए स्टोव के तरफ, स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर मैंने एक बड़ा सा बर्तन रखा है, उसमें मैं डाल लेती हूँ सौ ग्राम के करीब बटर और चार से पाँच चम्मच के करीब तेल। आप इस तरह से एक बर्तन लें जिस पर चिकन को अच्छी तरह से फ्राई कर लें, फ्राई कर सकते हैं, उसी तरह से आपको बर्तन लेना है। तो जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा मैं यहाँ पर चिकन को शामिल कर लूँगी और स्टोव के हाई फ्लेम पर हम इसे तीन से चार मिनट के लिए पहले पकाएंगे। तो यहाँ पर जो है बचा हुआ मसाला मैं थोड़ा सा यहाँ पर लगा देती हूँ। जब हम इसे पलटेंगे बाकी के जो जितने मसाले हैं मैं उसे लगा दूँगी। तो चार मिनट के बाद अब मैं इसे पलट लेती हूँ। इसका कलर देखिए माशाअल्लाह से बहुत ही खूबसूरत आया है। हाई फ्लेम पर मैंने अब तक इसे पकाया है। अब जो है मैं फ्लेम लो कर लूँगी। लो फ्लेम पर मैं इसे तीस से पैंतीस मिनट के लिए पकाऊंगी। अब मैं यहाँ पर बचा हुआ जितना मसाला है उसे लगा लेती हूँ और कुछ भी नहीं करना है। चिकन को हम तीस से पैंतीस मिनट के लिए स्टोव के लो फ्लेम पर पकाएंगे। इस तरह से पलटते हुए घुमाते हुए हमें इसे पकाना है ताकि चिकन अच्छी तरह से अंदर तक पक जाए। चिकन को अगर यहाँ पर आप जो है हाई फ्लेम या फिर मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे तो ऊपर तो कलर आ जाएगा, लेकिन अंदर से वो पका नहीं होगा, तो मसाले का कच्चापन भी रहेगा जो कि खाने में अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए आपको यहाँ पर जो है इस बर्तन को लिड से कवर कर लेना है। हर दो से तीन मिनट के बाद या फिर तीन से चार मिनट के बाद आपको इसे उलट पुलट करते रहना है। मसाले जितने पकते जाएंगे आपको इस तरह से चिकन में लगाते रहना है। स्टोव के लो फ्लेम पर ही हमें इसे पकाना है पैंतीस मिनट के लिए, ताकि चिकन पकने के दौरान पानी तो छोड़ेगा, हमें यहाँ पर पानी भी नहीं डालना है और उसी पानी में ही ये पकेगा और मसाला भी अच्छी तरह से भुनी हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है चिकन को पकते हुए तकरीबन हो चुका है बीस मिनट और मैंने हर तीन से चार मिनट में चिकन को इस तरह से घुमाते हुए पलटते हुए मैंने इसे पकाया है।
अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ चार हरी मिर्च। हरी मिर्च जो है आप अपने हिसाब से डालिएगा। मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर कम डाला है तो उस हिसाब से मैं यहाँ पर हरी मिर्च का पेस्ट भी डाला है। तो यहाँ पर मैं और चार हरी मिर्च डाल देती हूँ जो कि फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पर चार हरी मिर्च डाल दिया है और इसे मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और इसी तरह से हम इसे और पंद्रह मिनट के लिए पकाएंगे ताकि अच्छी तरह से मसाला जो भी दिख रहा है वो अच्छी तरह से सूख जाएगा पकते हुए। और जितना मसाला पकते जाएगा हम चिकन में उसे लगाते जाएंगे और पलटते हुए इसे पकाएंगे। चिकन पकने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, तीस मिनट के अंदर चिकन हमारा टोटली जो है अच्छी तरह से टेंडर हो जाता है। अगर मटन होता तो थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन चिकन जो है तीस से पैंतीस मिनट के अंदर अच्छी तरह से पक जाता है। तो यहाँ पर देखिए जितने भी मसाले थे अच्छी तरह से वो पक चुके हैं और मसाले जो हैं चिकन को अच्छी तरह से पकड़ भी गए हैं, पकड़ लिए हैं। तो अब जो है मैं यहाँ पर स्टोव को ऑफ़ कर लूँगी और हमारा चिकन जो है अच्छी तरह से पक भी चुका है, टेंडर भी हो गया है और मसाले का कोटिंग भी लग चुका है उसके ऊपर। तो अब हमें क्या करना है, मैंने यहाँ पर स्टोव को ऑफ़ कर लिया है। इसी स्टोव के फ्लेम पर मैं एक स्टैंड रख लेती हूँ, जाली, जिस पर मैं टमाटर बैगन भूनते वही आपको स्टैंड ले लेना है। तो उसमें हमें क्या करना है, Whole Chicken को रख लेना है। हमें अभी क्या है ना, डायरेक्ट फ्लेम पर मैं इसे भूनूंगी। तो इस तरह से हमें रख लेना है। स्टोव अब मैं ऑन कर लूँगी और तीन से चार मिनट के लिए हाई मीडियम फ्लेम पर मैं इसे पलटते हुए भूनूंगी ताकि इसका फ्लेवर जो है बिल्कुल तंदूर जैसा आए। आप चाहें तो कोयले का भी इसे फ्लेवर दे सकते हैं, लेकिन अगर हम इस तरह से इसे रोस्ट करते हैं फ्लेम पर तो इसका फ्लेवर भी कोयले जैसा ही आ जाता है। तो आपको ये पलटते हुए तीन से चार मिनट के लिए हाई टू मीडियम फ्लेम पर चारों तरफ से आपको पलटते हुए इसे रोस्ट कर लेना है। अब मैंने जो है स्टोव को ऑफ़ कर लिया है। जितना भी फ्लेम आपको दिख रहा है चिकन पर लगा हुआ है, आहिस्ता आहिस्ता वो ख़त्म हो जाएगा और हमारा चिकन बिल्कुल बनकर तैयार है, तंदूरी Zafrani Chicken. तो इस तरह से आपको बना लेना है। बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है। मैंने इसे काजू की चटनी के साथ सर्व किया है और हरी मिर्च मैंने जो डाला था वो फ्राई हो चुका है, उसे मैं यहाँ पर निकाल लेती हूँ। बहुत ही लाजवाब चिकन तंदूरी बनकर तैयार होता है। बाकी का जो मसाला बचा हुआ है आप भी उसके ऊपर लगा लें, इसे सर्व करें। मैं जो धागे से इसे बांधी थी इसके लेग पीसेस को, उसे अब मैं खोल लेती हूँ और इस तरह से आपको निकाल लेना है। मज़ेदार Zafrani Tandoori Chicken बनकर तैयार होता है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। चिकन अच्छी तरह से टेंडर भी हो जाता है और बहुत ही जूसीला भी बनकर तैयार होता है। तो इस रेसिपी को ट्राई करना मत भूलिएगा, आप लोगों को सच में बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की तंदूरी Zafrani Tandoori Chicken Ki Recipe आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप इसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।